आप तो DJ बजवार रहे हो, आप तो जो है वो उचलवार हो, कुदवार हो, बहुत से हिंदू इसमें कह सकते हैं कि देखो यह फिर ऐसी बात कर रहा हैं, अब में उक्तेश वरानन्द। लेकिन जो सच है वही तो हम कह सकते हैं, मुसलमान की दुकान है, हिंदू नोकर हैं, बन अब उनको दोनों के अंदर वेदा गया अभी तक तो यह सब आध्यान में नहीं थी यह भी जानते थे कि यह मुसल्मान है यह हिंदू है लेकिन इस भावना को अभी बल नहीं था अब बल आ जायेगा इससे हर समय हिंदू-मुसल्मान की दृष्टी से एक दूसरे को देखना सुरू करेंगी तो उनके दोने अंदर कढवाहाट टकराहाट पैदा होने लग जाएगी अगर हमको पवित्र जीवन जीना होगा तो कोई हम को मजब 1999 कर सकता कोई एसा कानून नहीं है संसार में जो किसी को सब्सकार या पवित्र जीवन छोड़ने के लिए मजबूर कर दे असल में पवित्र जीवन जीना की अपवित्र जीवन जीना ये अंतह करण से व्यक्ति के अंदर से बात आती है देखिए हम लोग सुने थे एक दृष्टांत की एक राजा था उस राजा ने एक पंडित जी का साथ किया पंडिजी ने कहा कि अपने हिंदु धर्म में संध्या का बहुत महात्व है प्रातकाल होते ही संध्या कर लेनी चाहिए ये बहुत ज़रूरी होता है तो सुरियोदे के आसपास थोड़ा पहले थोड़ा बात तक में संध्या हो जानी चाहिए तो उसने संध्य का महात में सुना कहा कि बहुत बिल्कुल सही कह रहे हैं अप ऐसा ही होना चाहिए तो उसने अपने राज्य में आदेश भारित कर दिया कि राज्य की कोई भी व्यक्ती स्रीयोदय के थोड़ा पहले थोड़ा बात अबर्टक में संध्याया करता दिखाई देगा।तों सेलखने लिए अगया तो सब लोग संध्याय करने लगे। को नहीं पड़ता है। तो एक पंडित facilुत कि वह संध्याया करते थे उनको राजायाया की जरूरत नहीं थे लेकिन तबियत भिकड़ गी, पेट खराब हो गया अशाना, अब जिस समय वो संध्या का समय आया, सुरियोदे के आसपास का, उसी समय उनको हाजत आ गई, आब वो क्या करें, वो तो संध्या वाले ही थे पहले से, लेकिन परिस्तिती भी तो होती है, शरीर की परिस्तिती बन गई, अब उनको भागना पड़ा लोटा ले करके, पानी ले करके, पहले बाहर जाते थे लोग, तो भागे, अब जा करके, एक मेड़ के पीछे बैट करके, वो संध्या करने लगे, उसी समय राजा की सिपाही निकले, तलवार नंगी ले करके, कि जो संध्या करता नहीं अब वो बिचारे सोच कर रहे थे अब उन्होंने देखा कि पुलिस नंगी तलवार लेके आ रही है और हम तो संध्या कर नहीं रहेंगे अब क्या करें तो फिर उन्होंने वो जो आपदस्त के लिए माने पानी छुणे के लिए जो लोटा बरकर के ले गये थे उसी पानी से मंत्र पढ़ना सुरू कर दिया और माथ्ये पिछ ड़ड़कना सुरू कर दिया कि अपवित्र अपवित्रोडि मानि जो संध्या के मंत्र पढ़े जाते हैं और सेंष को स्ञ Украї को ने सुना हाँ संध्या का मंत्र बोल रहाएज ठीक ठीक चलो चले गए अब आप बताईए कि इस तरह से संध्या होती है ये तो सिंध्या नहीं है न तो इस तरह के जो आदेश है वो बाहर से नहीं आएंगे देखिए इसलिए हम कहते हैं कि राजनीती माने राज्य के अलावा की भी शक्तियों की जरूरत है ये जो धर्म शक्ति है हमारा जो पीठ है ये किसलिए बना है कि कानून से जो लोग नहीं मानते हैं उनको हम अंतहकरन से मनवा दे हम उनकी ऐसी समझाई इस करें कि जिससे वो अपने आप अफरात से बच जाएं हर घर में भाई बहन साथ रह रहे हैं जबान भाई बहन रहते ह हैं हर गर में लेकिन कहीं कोई अत्याचार आनाचार नहीं होता है क्योंकि उनकी समझाई इसी बढ़ गई कि मेरी बहन है वो मेरा भाई है कभी जीमन में विचार ही नहीं आते ऐसे जिससे कुछ अगडवड़ी होने की आसंगा हर घर में सोना चाड़ी रखा रहता है लेकि तब हम यह शिक्षा दे देंगे, कि भाई तुमको अपनी पवितरता को मेंटेन रखने के लिए, ऐसे नहीं खाना है, इनका नहीं खाना है, इनका नहीं खाना है, इनका नहीं खाना है, तो वो करने लगेगा, कानून से एक आम हो सकता है, कानून से आप नाम लिखवाद होग अब उन्हों नाम अंतरण नाम बदलना बंद कर दिया अब इसलाम वाले भी कनवर्ट कर रहा हैं तो नाम नहीं बदल रहा है और इसाई वाले भी कनवर्ट कर रहा हैं तो नाम नहीं बदल रहा है वो नाम वही रहने देते हैं आप अब हमने तो नाम देखा बोर्ड में और नाम देख करके हमने खरीद लिया और खा लिया तो क्या सही हो गया फिर दूसरी बात है जो जैसे फल की दुकान में, आप नाम लिखवा रहे हैं, अब वो फल किसने तोड़ा, किसने पाला, किसने उसमें पानी सीचा, क्या किया, कैसे आया, कैसे गया, पैर में रखा रहा, कि सिर में रखा रहा, कुछ पता रहता है, तो ऐसी परिस्तिती में केवल सामने-सामने की बात आप कह रहे हैं तो आप अच्छा फिर अचानक कर दे रहे हैं पहले ऐसी कोई सिक्षा का आप बर्ग चलाते कि जो कामड़िये हैं उनका प्रसिक्षन होगा उनको समझाया जाएगा कि देखो शाहत्र के अनुसार जिस समय हम कामड़ ले करके चलते हैं उस समय हमको पवित्रत आप तो डीजे बजवार है आप तो जो है वो उचलबार है उकुदवार है तो ऐसी परिस्तिती में कामड़िये जो धार्मिक भावना है उनके अंदर वो कैसे उनके अंदर आएगा तो हम समझते हैं कि इस तरह का कानून बनाने से तो बिद्वेश फैलेगा हमारा अपना स पोचना है बहुत से हिंदू इसमें कह सकते हैं कि देखो यह फिर ऐसी बात कर रहे हैं अब में उक्तेश्वरा नंद लेकिन जो सच है वही तो हम कह सकते हैं आकिर हम कैसे कह दें कि यह सही है क्यों क्योंकि मुसल्मान की दुकान है हिंदू नोकर है बनाने वाले सब पर बैट करके मालिकाना कर रहा है अब नाम लिख दिया गया कि ये और उस दुकान में अब उस दुकान में इसका आर्थिक असर पड़ेगा आर्थिक असर पड़ेगा तो मालिक क्या करेगा मालिक की तो दुकान रहेगी लेकिन वो चटनी कर देगा तो हिंदू हिंदू चट जानते थे कि ये मुसल्मान है ये हिंदु हैं लेकिन इस भावना को अभी बल नहीं था अब बल आ जाएगा इससे अब जब बल आ जाएगा तो हर समय हिंदु मुसल्मान की दृष्टी से एक दूसरे को देखना सुरू करेंगे तो उनके दोने अंदर कड़वाहट टकरहट पैदा होने लग जाएगी तो ये सब पवित्रता कितनी मेंटेन होगी इसका पता नहीं अच्छा आज परिस्तिती ये है कि लोगों की समझ ऐसी हो गई कि कोई कहीं भी खा रहे हैं उनका विचार ही नहीं है कि किसने इसको चुआ है किसने इसको बनाया है किस भावना से बन आधी आधी लेकिन आप आम जो हिंदू है वो ये सब बिशार करता नहीं है और ऐसी परिस्तिती में उसको समझाई इस तो ठीक से दी नहीं गई लोगों को भी इस बारे में ठीक से अवेरनेस लाई नहीं गई कि भाई असल में इसके पीछे ये भाव है और इसमें किसी को भेद भाव डालने की हमारी किसी को निशा दिखाने की ऐसी कोई भाव ना इसा वाता बरन एक बनाया जाना चाहिए और उसके बाद इस तरह से कुछ किया जाता तो साहिद ज्यादा कारगर रहता लेकिन अचानक जो जिस तरह से लागू कर दिया गया है इसको तो अभी तक तो लोग समझी नहीं पा रहे हैं कि क्या है हमने तेन चार लोगों का देखा जैसे वो माहौल के आहे वाला गया था जनता के बीच में जाता है वो जनता की राय देता है अब वो कह रहे हैं हमें कोई फरक नहीं है हमतों मुसल्मान के दुकान में गये थे उन्होंने डेंट लगाया था वगद्धा भी शाया था हम तो वहां आराम किये अर उसे क्या प करें